बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, I am Quratulain Ayaz और स्टूडेंट्स आज हम चैप्टर 4 में टॉपिक स्टडी करेंगे properties of crystalline solids. Last lecture में स्टूडेंट्स हमने crystalline solids और amorphous solids के दरमियान डिफरेंस को स्टडी किया था और आज हम देखेंगे कि crystalline solids उनकी प्रॉपर्टीज़ क्या होंगी। So students let's start our lecture. Ji students, थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं कि crystalline solids हम कैसे सब्सटेंसेस को कहते हैं। Those substances that exist in the form of crystal, उन्हें हम क्या कहेंगे? Crystalline solids कहेंगे। ठीक है, crystal form में जो exist करते हैं उनको आप कह सकते हैं they are crystalline solids. Students, crystalline solids को हम ट्रू solids भी कहते हैं। आइए स्टूडेंट्स हम फर्दर डिस्कस करते हैं कि जो सब्सटेंसेस क्रिस्टल फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, जिन्हें हमने crystalline solids कहा है, उनकी क्या प्रॉपर्टीज होती हैं। ठीक है, तो फर्स्ट प्रॉपर्टी हमारे पास आएगी that is the geometrical shape. Students, property study करने से पहले मैं आपको कुछ एग्जांपल्स देना चाहूँगी ताकि आप इन crystalline solids को अपने जहन में रखते हुए प्रॉपर्टीज पर फोकस कर सकें। क्या वाकई इन एग्जाम्पल के साथ ये प्रॉपर्टीज मैच करी हैं। तो सबसे पहले एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ सॉल्ट की। टेबल सॉल्ट है, आप उसके क्रिस्टल देख सकते हैं, वो क्रिस्टलाइन होते हैं। ठीक है, आपको क्यूबिक क्रिस्टल मिलते हैं सॉल्ट के, आप ऑब्जर्व कर सकते हैं। इसी तरह से स्टूडेंट्स शुगर्स हैं हमारे पास, चीनी इस्तेमाल करते हैं हम, ठीक है, वो भी किस फॉर्म में होती है? क्रिस्टल फॉर्म में होती है, उसकी एक ख़ास शेप होती है। तो ये दो मैंने बहुत ही कॉमन चीज़ें हैं जो हम डेली लाइफ में भी इस्तेमाल कर रहे होते हैं और ये क्या हैं? Crystalline solids हैं। अब स्टूडेंट्स जो हम प्रॉपर्टीज डिस्कस करेंगे, आप इन एग्जाम्पल्स को फोकस करते हुए देखिएगा क्या ये वाकई इन एग्जाम्पल्स में या सॉल्ट और शुगर्स में मैचअप करी हैं प्रॉपर्टीज। तो सबसे पहले हमने कहा geometrical shape. Geometrical shape students crystalline की, they have definite geometry, खास किस्म की ज्योमेट्री होती है, खास किस्म की शेप होती है। क्यों होती है? Because in a crystal atoms, ions और molecules, they are highly arranged, highly ordered arranged in a three dimensional pattern, जिसे हम क्या कहते हैं? Crystal lattice कहते हैं। ठीक है, crystal lattice क्या है? जब एटम, ions और molecules जिनसे हमारा crystalline solid बनेगा वो हाईली ऑर्डरली अरेंज्ड होंगे थ्री डायमेंशनल pattern में, तो हम इसे क्या कहेंगे? Crystal lattice कहेंगे। स्टूडेंट्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं NaCl, that is the table salt, इसका crystal lattice है यहाँ पर, और आप देख सकते हैं कि सोडियम ions और chloride ions they are highly orderly arranged in a three dimensional pattern. तो हम इसे क्या कहेंगे? That is the crystal of NaCl, या फिर आप कह लेंगे crystal of salt. ठीक है, NaCl का कॉमन नेम क्या है? इसे हम सॉल्ट कहते हैं, टेबल सॉल्ट नमक है जिसे हम खाने में इस्तेमाल कर रहे होते हैं। तो ये पॉइंट आपको क्लियर हुआ। सेकेंड बात स्टूडेंट्स कि अब हमने डेफिनेट ज्योमेट्री की बात की कि जो crystalline solids होती हैं उनकी खास ज्योमेट्री होती है, खास शेप होती है। अब ये शेप्स कौन सी हैं कि क्रिस्टल्स जो हैं किन फॉर्म्स में एग्जिस्ट कर सकते हैं? तो डिफरेंट, अ, क्रिस्टल्स की शेप्स होती हैं जिसमें आपके पास है क्यूबिक, इसी तरह से ही monoclinic, tetragonal, rhombic, orthorhombic, hexagonal etcetera. Students, ये आपके सामने मैंने कुछ ज्योमेट्रिकल शेप्स मेंशन की हैं जिसमें एक crystalline solid जो हैं वो एग्जिस्ट कर सकते हैं, उनकी ज्योमेट्रिकल शेप्स इनमें से कोई एक हो सकती है। अगर स्टूडेंट्स मैं सॉल्ट की एग्जांपल लूँ तो सॉल्ट NaCl का जो स्ट्रक्चर है या ज्योमेट्रिकल शेप है वो क्या होती है? क्यूबिक होती है। क्यूबिक शेप स्टूडेंट्स मैं आपके लिए यहाँ पर ड्रॉ कर रही हूँ इस तरह से। एक crystal की एक crystal के जो इंटरफेशियल एंगल्स होते हैं वो हमेशा सेम रहते हैं, चाहे जो crystal है किसी भी शेप में ग्रो करे। याद रहे स्टूडेंट्स, यहाँ पर मैंने इंटरफेशियल एंगल्स की बात की है। इंटरफेशियल एंगल्स क्या होते हैं मैं अभी आपको समझाती हूँ। Interfacial angles students, interfacial angles को समझने के लिए सबसे पहले आपको फेज ऑफ अ crystal समझना होगा कि हम, अ, crystal के फेजेस किसे कहते हैं। स्टूडेंट्स, आप देख सकते हैं कि crystal की वो सरफेस जहां पर मजीद हम यूनिट सेल को अटैच करवा सकते हैं उसे हम क्या कहते हैं? That is the face of a crystal. देखें इस सरफेस के साथ अटैचमेंट हो सकती है तो ये एक फेज हो गया crystal का। इसी तरह से ऊपर भी अटैचमेंट हो सकती है, साइड पे भी हो सकती है, फ्रंट पे, बैक पे और बॉटम पर भी अटैच हो सकती है। तो एक क्यूब के कितने फेजेस होते हैं? एक क्यूब में सिक्स फेजेस मौजूद होंगे। ठीक है, जहां पर स्टूडेंट्स दो फेजेस इंटरसेक्ट करते हैं, आपस में मिलते हैं, वहां एक स्पेसिफिक एंगल बनता है और उस एंगल को हम क्या कहते हैं? इंटरफेशियल एंगल कहते हैं। अब यहाँ एक क्यूब में अल्फा एंगल यहाँ बन रहा है, इसी तरह से ये बीटा एंगल है और हमारे पास एक और गैमा एंगल आ गई। अल्फा बीटा गैमा ये क्या है? इंटरफेशियल एंगल्स हैं। तो वो आपको क्या इंफॉर्मेशन दे रहे हैं कि एक क्रिस्टल के इंटरफेशियल एंगल्स चेंज नहीं होते अगर शेप भी चेंज हो जाए। ठीक है, यहाँ हम ज्योमेट्री चेंज होने की बात नहीं करें, हम शेप चेंज होने की बात कर रहे हैं। एक क्रिस्टल की शेप पे एक ही Crystalline solid को क्रिस्टलाइज करवाते हैं तो डिफरेंट शेप्स ऑफ क्रिस्टल्स आपके पास आती हैं। ठीक है, ये हम आगे हैबिट ऑफ क्रिस्टल में डिटेल में स्टडी करेंगे इसी लेक्चर में ही कि किस तरह से शेप डिफरेंट होने पे इंटरफेशियल एंगल्स जो हैं वो चेंज नहीं होते। हम आगे जाके NaCl की एग्जांपल देखेंगे कि NaCl के अंदर जो प्योर क्रिस्टल है वो उसकी शेप क्या होती है, क्यूबिक होती है, और अगर हम कोई इम्प्योरिटी ऐड करवा दें तो शेप चेंज हो जाती है। इस शेप चेंज होने के बावजूद अगर आप उसके इंटरफेशियल एंगल्स देखेंगे तो वो सेम ही होंगे। एक और बात स्टूडेंट्स कि अगर आप एक क्रिस्टल को, क्रिस्टल ब्लॉक को ग्राइंड कर दें, पाउडर फॉर्म में ले आएं, तो तब भी आप ऑब्जर्व करेंगे कि उस क्रिस्टल के इंटरफेशियल एंगल्स और जो फेजेस हैं वो आ, चेंज नहीं होते, वो सेम रहते हैं। होता क्या है कि जब आप एक क्रिस्टल ब्लॉक ग्राइंड करते हैं तो crystal lattice टूटता है, यूनिट सेल नहीं टूटता। ठीक है, यहाँ जो हमने बात की इंटरफेशियल एंगल्स की और फेजेस की, वो यूनिट सेल की बात है। ठीक है, जब हम एक क्रिस्टल को तोड़ते हैं तो उसका जो बड़ा ब्लॉक होता है उसको हम पीसेस में कन्वर्ट कर देते हैं। तो ये बात आपको क्लियर होगी यहाँ पर। ठीक है, ज्योमेट्रिकल शेप की हमने की। नेक्स्ट प्रॉपर्टी की तरफ आते हैं, that is the melting point. Students, crystalline solids they have very sharp melting point. Sharp melting point से क्या मुराद है कि स्टूडेंट्स Crystalline solids जो है एक ख़ास टेम्परेचर या आप कहें कि फिक्स टेम्परेचर पर मेल्ट होते हैं। ये उस टेम्परेचर से अगर 0.5 डिग्री भी कम हो तो ये मेल्ट नहीं होंगे। ठीक है, एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ। अगर आप सल्फर को देखें, सल्फर इसका क्रिस्टलाइन आप सॉरी इसका Melting Point क्या है हमारे पास 119 डिग्री सेंटीग्रेड है।
शार्प Melting Point के अब मैं आपको टर्म समझाऊं। अगर टेम्परेचर 118.5 डिग्री सेंटीग्रेड होगा तो तब भी सल्फर मेल्ट नहीं होगा। जब टेम्परेचर एग्जैक्ट 119 डिग्री सेंटीग्रेड पहुंचेगा तब सल्फर मेल्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये चीज आपको क्या बता रही है कि sulphur has sharp melting point, तो sulphur is a crystalline solid, ठीक है, ये इस टेम्परेचर पर मेल्ट नहीं होगा। इसी तरह से स्टूडेंट्स नेक्स्ट एग्जांपल मैं आपको एल्यूमिनियम की दे रही हूँ, इसका Melting Point है 660 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, ये इस टेम्परेचर पर मेल्ट होगा। तो स्टूडेंट्स शार्प Melting Point की जो प्रॉपर्टी है crystalline solids की, ये हमें हेल्प करती है to identify the crystalline solids. अगर एक अननोन सॉलिड है आपके पास, सॉलिड मटेरियल है और आप ऑब्जर्व करते हैं कि उसका शार्प Melting Point है कि वो एक फिक्स टेम्परेचर पर मेल्ट करता है, तो वो जो फिक्स टेम्परेचर है आप वो थ्योरी में जाकर देख सकते हैं कि वो Melting Point किस crystalline solid का है। तो इस तरह से आप एक अननोन सब्सटेंस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये कौन सा कंपाउंड है या एलिमेंट है। शर्त ये है कि जो आपके पास सब्सटेंस हो वो प्योर फॉर्म में हो, ठीक है। अगर वो प्योर फॉर्म में है और आपको नहीं पता वो सब्सटेंस या वो कंपाउंड क्या है, तो आप उसके Melting Point से, अगर उसका Melting Point sharp Melting Point है तो आप थ्योरी से देख सकते हैं कि ये Melting Point किस एलिमेंट का है, किस कंपाउंड का है, तो उस तरह से आप इन्हें आइडेंटिफाई भी कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी की तरफ आते हैं, third point, that is the cleavage property. Ji students, crystalline solids हम जब भी उन्हें तोड़ते हैं, जब crystalline solids को ब्रेक किया जाता है तो वो एक डेफिनेट प्लेन्स के अलोंग जो है टूटते हैं, ठीक है। इन प्लेन्स को हम क्या कहते हैं, क्लीवेज प्लेन्स कहते हैं। जी, एक crystalline solid का क्लीवेज प्लेन कहाँ होगा, जहां पर वीक बॉन्डिंग प्रेजेंट होगी बिटवीन the atoms, ठीक है। अब आप यहाँ पर ऑब्जर्व कर सकते हैं कि मैं अगर ये crystalline solid के atoms की लेयर्स ड्रॉ कर रही हूँ तो हम देखेंगे कि इसके अंदर क्लीवेज प्लेन कहाँ मौजूद है, ठीक है। याद रहे स्टूडेंट्स, क्लीवेज प्लेन जो है एक से ज्यादा हो सकते हैं इन अ crystalline solid, ठीक है। ये देखें डेफिनेट अरेंजमेंट है, स्पेसिफिक पैटर्न है जो फॉलो अप हो रहा है। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर हमने देखना है कि दो लेयर्स के दरमियान यहाँ वीक बॉन्डिंग प्रेजेंट है, तो अब आप अगर इस सॉलिड को किसी शार्प नाइफ से इस प्लेन के अलोंग कट करेंगे तो आफ्टर कटिंग आप क्या ऑब्जर्व कर सकते हैं कि हमारे पास आफ्टर कटिंग जो है वो सरफेस क्या होगी, स्मूथ होगी इस तरह से, ये जो ब्लैक लेयर है ये हमने कट कर दी है, सेपरेट हो गई है और ये हमारा रेस्ट ऑफ द क्रिस्टल आ गया। अब हम ऑब्जर्व करेंगे कि अगर आप एक Crystalline solid को क्लीवेज प्लेन के अलॉन्ग काटते हैं तो जो सरफेस होती है वो क्या होती है? स्मूथ होती है। स्मूथ सरफेस हमें क्या इंडिकेट करेगी कि हमने Crystalline solid को उसके क्लीवेज प्लेन के अलॉन्ग कट किया है, ठीक है, प्लेन सरफेस, ठीक है। स्टूडेंट्स दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं कि क्लीवेज प्लेन एक Crystalline solid में एक से ज़्यादा क्लीवेज प्लेन मौजूद हो सकते हैं। हम हॉरिजॉन्टली भी कट कर सकते हैं और हम वर्टिकली भी कट कर सकते हैं। अब ये जो क्लीवेज प्लेन्स हैं ये एक दूसरे के ऊपर इंक्लाइन होते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल एक क्लीवेज प्लेन हॉरिजॉन्टल था, ठीक है, दूसरा क्लीवेज प्लेन अगर वर्टिकल प्लेन होगा तो वो किसी खास एंगल पे पहले क्लीवेज प्लेन पे इंक्लाइन होगा और इसे हम क्या कहेंगे? इंक्लाइन एंगल्स कहेंगे और ये स्पेसिफिक होंगे for a given crystalline solid, ठीक है। 90 डिग्री पे भी हो सकते हैं, अगर एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के अलोंग दो क्लीवेज प्लेन हैं तो उनके दरमियान जो, अ, एंगल होगा वो क्या आएगा? That is the 90 degree angle होगा। स्टूडेंट्स इसी चीज को हम फर्दर एग्जांपल से डिस्कस करते हैं। जी स्टूडेंट्स, हम क्लीवेज प्रॉपर्टी को डिस्कस करने जा रहे हैं। आपके सामने आइस है, that is the crystal, uh, crystalline form of water. Students अब हम आइस को जब एक शार्प, uh, नाइफ से कट करेंगे अलॉन्ग द क्लीवेज प्लेन तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास स्मूथ सरफेस आई है। लेकिन अगर आप आइस को other than cleavage plane cut करना चाहेंगे तो क्या होगा, उसका crystal lattice ब्रेक कर जाएगा और आप देख सकते हैं कि पाउडर फॉर्म में आइस आपके पास आ गई है। इसको हम क्या कहते हैं, फ्रैक्चर ऑफ क्रिस्टल कहते हैं। स्टूडेंट्स एक और एग्जांपल देखते हैं, हम मीका है हमारे सामने जिसे हम मस्कोवाइट भी कहते हैं। अब आप इसकी शेप देख सकते हैं, आपको बहुत क्लियर इसके अंदर लेयर्स नजर आ रही हैं, ठीक है। अब हम मस्कोवाइट को अगर हॉरिजॉन्टल प्लेन में कट करेंगे तो क्या होगा, ये बहुत आसानी से कट हो जाएगा और लेयर्स की फॉर्म में हमारे पास सेपरेट होता जाएगा। तो इसका मतलब है कि मस्कोवाइट का क्लीवेज प्लेन क्या है, हॉरिजॉन्टल प्लेन यहाँ पर है, ठीक है। इसी तरह से स्टूडेंट्स फेल्डस्पार की अगर हम एग्जांपल देखें तो फेल्डस्पार में more than one cleavage plane present है। ये वर्टिकली भी हम इसे कट कर सकते हैं तो स्मूथ सरफेस आएगी, और जब देखें हमने इसे हॉरिजॉन्टल कट किया तो तब भी हमारे पास स्मूथ सरफेस आई है। इसका मतलब इसके एक से ज़्यादा क्लीवेज प्लेन मौजूद हैं और आप देखें कि दोनों क्लीवेज प्लेन एक दूसरे के ऊपर इंक्लाइन है एट 90 डिग्री एंगल, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आप ये इससे जान सकते हैं कि एक Crystalline solid के एक से ज़्यादा क्लीवेज प्लेन हो सकते हैं।
आपको ये जानकर हैरानगी होगी कि डायमंड के 111 क्लेवेज प्लेन होते हैं। स्टूडेंट्स, डिफरेंट क्लेवेज प्लेन्स जो एक crystalline solid में मौजूद होते हैं वो एक दूसरे पे इंक्लाइन होते हैं एट स्पेसिफिक एंगल्स, और ये एंगल्स जो हैं crystalline solids ये क्रिस्टल टू क्रिस्टल वेरी करते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, होप सो स्टूडेंट्स आपने क्लीवेज प्रॉपर्टी को अच्छे से समझा होगा। नेक्स्ट प्रॉपर्टी की तरफ प्रोसीड करते हैं। स्टूडेंट्स, हमारे पास नेक्स्ट प्रॉपर्टी आती है that is the anisotropy. Anisotropy क्या है स्टूडेंट्स? ऐसी प्रॉपर्टीज जो डायरेक्शन डिपेंडेंट होती हैं। ठीक है, मतलब crystalline solids में ऐसी प्रॉपर्टीज को जब हम डिस्कस करें जो डायरेक्शन चेंज कर देने से, क्रिस्टल की डायरेक्शन चेंज कर देने से उनकी वैल्यूज चेंज हो जाती हैं, तो ऐसी प्रॉपर्टीज को हम क्या कहते हैं? Anisotropic प्रॉपर्टीज, और फिनोमिना को हम क्या कहते हैं? Anisotropy. ठीक है, अगर मैं इसमें आपको एग्जांपल दूं तो आपके पास आएगी थर्मल एक्सपेंशन, इसी तरह से इलेक्ट्रिक कंडक्शन और थर्मल कंडक्शन है, और इसी तरह से स्टूडेंट्स आपके पास रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। थर्मल एक्सपेंशन से क्या मुराद है कि एक क्रिस्टल को जब आप हीट करते हैं तो वो क्या करे, एक्सपेंड कर जाए, उसका वॉल्यूम जो है वो चेंज हो जाए। ठीक है, तो स्टूडेंट्स ये डायरेक्शन डिपेंडेंट कैसे है कि जब भी आप एक क्रिस्टल को हीट करेंगे ताकि उसका वॉल्यूम इंक्रीज करे, तो ये वॉल्यूम इंक्रीज कहाँ से होगा? जहां पर आप कह लें कि atoms के दरमियान जो बॉन्डिंग होगी वीक होगी, उस तरफ वॉल्यूम एक्सपैंड कर सकता है। जहां पर molecules के दरमियान जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो स्ट्रांग होगी, उस डायरेक्शन में जो वॉल्यूम है वो इंक्रीज नहीं करेगा। तो आप कह सकते हैं कि thermal expansion that is an anisotropic property, direction dependent है, खास डायरेक्शन में ही थर्मल एक्सपेंशन एक क्रिस्टल का पॉसिबल है, दूसरी डायरेक्शन में अगर आप थर्मल एक्सपेंशन करवाना चाहेंगे तो वो पॉसिबल नहीं होगी। ठीक है, इसी तरह से इलेक्ट्रिक कंडक्शन की अगर बात करें तो हमारे पास ग्रेफाइट एक बहुत अच्छी एग्जाम्पल है। ग्रेफाइट बेसिकली क्या है, कार्बन है कि इसके हेक्सागोनल रिंग्स ग्रेफाइट में मौजूद होते हैं। ग्रेफाइट जो है लेयर्स की फॉर्म में मौजूद होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, और इन लेयर्स के दरमियान क्या मौजूद होते हैं आपके पास, ये हेक्सागोनल रिंग एक और बना दिया है, लूजली अटैच्ड जो हैं इलेक्ट्रॉन्स मौजूद होते हैं। ठीक है, अब स्टूडेंट्स अगर ग्रेफाइट को मैं करंट प्रोवाइड करूं हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में तो क्या होगा, क्योंकि यहाँ पर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में क्या प्रेजेंट है, लूजली अटैच्ड या डीलोकलाइज्ड आप कह लें इलेक्ट्रॉन्स मौजूद हैं, तो हॉरिजॉन्टली इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करने से ग्रेफाइट कैन कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी। लेकिन स्टूडेंट्स अगर मैं डायरेक्शन चेंज कर दूं, मैं हॉरिजॉन्टल प्लेन की बजाय वर्टिकल प्लेन में इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करूं तो इलेक्ट्रिक कंडक्शन पॉसिबल नहीं होगी, क्योंकि डायरेक्शन चेंज कर देने से अरेंजमेंट ऑफ atoms चेंज हो गई है। अब इस डायरेक्शन में आपके पास जो चीज़ फेस कर रही है इलेक्ट्रॉन्स वो हेक्सागोनल रिंग्स हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स वो फेस नहीं करे, जिसकी वजह से वर्टिकल डायरेक्शन में अगर आप इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करते हैं तो graphite can not conduct electricity. ठीक है, तो स्टूडेंट्स आपने देखा कि Anisotropy प्रॉपर्टीज वो प्रॉपर्टीज होती हैं जो डायरेक्शन चेंज कर देने से उनकी वैल्यूज चेंज हो जाती हैं। ठीक है, अब स्टूडेंट्स क्वेश्चन हमारा ये है कि ऐसा क्यों होता है कि क्यों जो है आ, कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं वो डायरेक्शन डिपेंडेंट होती हैं। उसका आंसर हम इस तरह से देख सकते हैं। स्टूडेंट्स अगर आप ऑब्जर्व करें क्रिस्टल, एक क्रिस्टल के अंदर atoms जो हैं हाईली ऑर्डरली अरेंज्ड होते हैं। और स्टूडेंट्स अब अगर हम ए टू बी डायरेक्शन की तरफ देखें तो ए से बी डायरेक्शन में atoms जो हैं वो सेम हैं। ठीक है, same types of atoms are present. और अगर हम डायरेक्शन चेंज कर दें, फॉर एग्जांपल हम सी से डी डायरेक्शन में जाते हुए ऑब्जर्व करें atoms को, तो यहाँ पर same type of atoms present नहीं है, different types of atoms present हैं जो कि ऑल्टरनेट अरेंजमेंट है उनकी। ठीक है, अब स्टूडेंट्स होता क्या है कि जब आप ए से बी डायरेक्शन में कोई प्रॉपर्टी को डिस्कस करेंगे तो वहां पर क्योंकि एक ही टाइप के atoms मौजूद हैं तो आपके पास वैल्यूज डिफरेंट आएंगी। और जब आपने डायरेक्शन चेंज कर दी, आपने सी से डी डायरेक्शन में एक फिजिकल प्रॉपर्टी को स्टडी करना चाहा तो यहाँ पर टाइप्स ऑफ एटम भी डिफरेंट है और इनकी अरेंजमेंट भी डिफरेंट है। स्टूडेंट्स यही वजह है कि crystalline solids में जो डायरेक्शन चेंज कर देने से प्रॉपर्टीज डिफरेंट हो जाती हैं, या आप कह लें कि फिजिकल प्रॉपर्टीज उनका मैग्नीट्यूड इफेक्ट करता है। स्टूडेंट्स इसके अलावा क्लीवेज प्रॉपर्टी जो हमने लास्ट टाइम पढ़ा था that is also a anisotropic property, क्योंकि हमने कहा कि क्लीवेज crystalline solids का जो क्लीवेज है वो एक खास डायरेक्शन में ही होता है। अगर then अगर आप क्लीवेज प्लेन एक क्रिस्टल को ब्रेक करना चाहें तो वो पॉसिबल नहीं होगा। अगर आप इस तरह से उसे ब्रेक करेंगे तो उसका crystal lattice जो है वो ख़त्म हो जाता है या टूट जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, that is the fracture of a crystal. ठीक है, अब हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ आते हैं, that is the symmetry.
जी, सिमेट्री की हम डेफिनेशन देखते हैं। The repetition of angles, faces or edges when a crystal is rotated at 360 degree along its axis is called symmetry. जी, एक क्रिस्टल में सिमेट्री कब होगी? जब वो कह रहे हैं कि एक क्रिस्टल के एंगल्स, फेजेस ये रिपीट हों जब इसे 360 डिग्री पे रोटेट किया जाए। स्टूडेंट्स, सिमेट्री के डिफरेंट एलिमेंट्स होते हैं। हमारे पास है plane of symmetry. Plane of symmetry किसे कहते हैं स्टूडेंट्स? जब आप एक क्रिस्टल को एक इमेजिनरी लाइन से टू इक्वल हाफ्स में डिवाइड कर दें तो हम क्या कहते हैं, इस क्रिस्टल के अंदर प्लेन ऑफ सिमेट्री मौजूद है। अब आप देख सकते हैं ये जो क्यूब है इसके अंदर हमने एक इमेजिनरी लाइन प्लेस की है जिससे ये टू इक्वल हाफ्स में डिवाइड हो गया है, तो हम कह सकते हैं इस क्यूब के अंदर क्या है, प्लेन ऑफ सिमेट्री मौजूद है। फर्दर स्टूडेंट्स, अगर मैं आपको डेली लाइफ से कोई एग्जांपल दूं, इंटरेस्टिंग सी एग्जांपल, हम पेपर बोर्ड बनाते हैं, ठीक है। अब पेपर बोर्ड में अगर मैं देखना चाहूँ कि प्लेन ऑफ सिमेट्री है कि नहीं, तो मैं इसके अंदर एक इमेजिनरी लाइन ड्रॉ करके देखती हूँ, तो क्या ये टू इक्वल हाफ्स में डिवाइड हो रही है? जी बिल्कुल हो रही है। इसका मतलब आप कह सकते हैं कि इसके अंदर प्लेन ऑफ सिमेट्री मौजूद है, ठीक है। नेक्स्ट एलिमेंट है सिमेट्री का, that is the axis of symmetry. Axis of symmetry हम कब कहेंगे कि एक क्रिस्टल के अंदर एक्सिस ऑफ सिमेट्री मौजूद है? स्टूडेंट्स, एक्सिस ऑफ सिमेट्री हम उसे कहेंगे कि जब आप एक क्रिस्टल शेप में एक इमेजिनरी लाइन ड्रॉ करेंगे और आप कह लें कि इमेजिनरी एक्सिस है, ठीक है। अब इस एक्सिस के अलोंग हम क्रिस्टल को 360 डिग्री पे रोटेट हुए मोर देन वंस जो है हमारे पास क्रिस्टल स्ट्रक्चर या कोई भी ऑब्जेक्ट है वो रीअपियर हो जाता है, तो हम कह सकते हैं कि इसके अंदर एक्सिस ऑफ सिमेट्री मौजूद है। नेक्स्ट है हमारे पास है centre of symmetry. Centre of symmetry हम किसे कहते हैं स्टूडेंट्स के क्रिस्टल का सेंटर पॉइंट अगर हम कंसिडर करें और उस सेंटर पॉइंट से हम एक लाइन ड्रॉ करें वो लाइन जो है वो crystal की सरफेस से मैच करे जाकर, ठीक है, उसको टच करे और दोनों तरफ से जो लेंथ है वो सेंटर पॉइंट से क्या हो, इक्वल डिस्टेंस पे हो। तो इस तरह के आप कह लें कि सिमेट्री को हम क्या कहते हैं, that is the centre of symmetry. आप इस सेंटर पॉइंट से कहीं पे भी लाइन ड्रॉ करेंगे तो जब ये लाइंस, अ, crystal की सरफेस के साथ टच करेंगी तो जो डिस्टेंस होगा दोनों, अ, के दरमियान वो इक्वल होगा। तो जब इस तरह की कंडीशन हमारे पास crystal में आए तो हम क्या कहते हैं, इसके अंदर सेंटर ऑफ सिमेट्री मौजूद है। याद रहे स्टूडेंट्स, एक crystal में एक से ज़्यादा प्लेन ऑफ सिमेट्री मौजूद हो सकते हैं और एक्सिस ऑफ सिमेट्री भी एक से ज़्यादा हो सकते हैं, लेकिन सेंटर ऑफ सिमेट्री जो है वो एक ही मौजूद होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, हमें इसके डिटेल कॉन्सेप्ट में जाने की ज़रूरत नहीं है, ये सिर्फ आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए हमने एग्जाम्पल्स आपको दी हैं। स्टूडेंट्स, आपने सिर्फ इसकी डेफिनेशन याद करनी है और इसके एलिमेंट्स आपने ये मेमोराइज करने हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी की तरफ आते हैं, that is the habit of a crystal. Habit of a crystal. Habit of a crystal क्या होता है, इसकी डेफिनेशन आपकी बुक में, the shape of a crystal in which it usually grows is called habit of a crystal. ठीक है, यानी एक crystal जो है क्रिस्टलाइजेशन के दौरान यूजुअली जिस शेप में ग्रो करता है उसे हम क्या कहते हैं, हैबिट ऑफ अ crystal कहते हैं। स्टूडेंट्स, आप इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं कि क्रिस्टलाइजेशन के दौरान एक crystalline solid की जो शेप अपीयर होती है हम उसे क्या कहते हैं, habit of a crystal. Students, conditions change कर देने से क्रिस्टलाइजेशन के दौरान अगर आप कंडीशंस चेंज कर दें तो क्या होता है कि crystal की शेप भी चेंज हो जाती है। अगर आप कंडीशंस कांस्टेंट रखेंगे, हर दफ़ा एक ही क्रिस्टलाइन सब्सटेंस की क्रिस्टलाइजेशन के दौरान अगर आपने स्टैंडर्ड कंडीशन सेट कर ली हैं तो आपके पास हर दफ़ा एक ही तरह की एक ही शेप आएगी crystal की। ठीक है, अगर मैं NaCl की बात करूं तो NaCl की क्यूबिक शेप है, उसके लिए ज़रूरी है कि आपके पास NaCl का जो सोल्यूशन है उसके अंदर कोई इम्प्योरिटी मौजूद ना हो। तो जब भी आप NaCl की क्रिस्टलाइजेशन करेंगे तो NaCl की crystal shape आपके पास क्या आएगी, क्यूबिक ही आएगी। ठीक है स्टूडेंट्स, लेकिन अगर इसके अंदर कोई इम्प्योरिटी ऐड कर दी जाए तो फिर क्या होगा, शेप ऑफ crystal change हो जाएगी। आइए आपको फर्दर, अ, एक्सप्लेन करते हैं।
जी स्टूडेंट्स, आप देखें कि हमने NaCl का प्योर सॉल्यूशन लिया है, ठीक है, इसके अंदर कोई इम्प्योरिटी ऐड नहीं है, सैचुरेटेड सॉल्यूशन है। जब हमने इसको ड्राई अप किया तो हमने देखा कि हमारे पास NaCl के क्यूबिक क्रिस्टल्स आए हैं, ठीक है। क्रिस्टल्स की शेप क्या है, क्यूबिक आई है। स्टूडेंट्स, अब हमने NaCl का सोल्यूशन लिया है जिसके अंदर हमने 10% यूरिया एज इम्प्योरिटी ऐड की है। जब ये सैचुरेटेड सॉल्यूशन हमने ड्राई करवाया है तो हमने देखा है कि NaCl के जो क्रिस्टल्स आए हैं वो अब क्यूबिक नहीं हैं, उनकी शेप चेंज हो गई है, नीडल लाइक क्रिस्टल्स आप ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, आपने देखा कि जब कंडीशंस चेंज कर दी जाएं या कोई इम्प्योरिटी एड अप हो जाए तो शेप ऑफ क्रिस्टल जो है वो चेंज हो जाती है। याद रहे स्टूडेंट्स, शेप चेंज हो सकती है, लेकिन जो एक Crystalline solid की ज्योमेट्री है और उनके दरमियान जो इंटरफेशियल एंगल्स हैं वो चेंज नहीं होंगे। आप देख सकते हैं कि इंटरफेशियल एंगल्स जो एक परफेक्ट क्रिस्टल बना है उसके अंदर सेम है, जो कि एक, अ, क्रिस्टल जो है वो इम्प्योरिटी आप कह लें या फिर कंडीशंस डिस्टर्ब होने की वजह से डिफरेंट शेप में क्रिस्टल डेवलप हो गया है, लेकिन दोनों के दरमियान इंटरफेशियल एंगल्स जो हैं वो सेम रहेंगे। तो इससे आप क्या रिजल्ट निकाल सकते हैं कि हैबिट ऑफ अ क्रिस्टल में ओनली शेप चेंज होती है, इंटरफेशियल एंगल्स चेंज नहीं होते। स्टूडेंट्स, आज का लेक्चर हम यहाँ पर ख़त्म करेंगे। प्रॉपर्टीज़ ऑफ Crystalline solids, अ, ये लेक्चर कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट टाइम के लिए। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।